हाल ही में श्री देवी की बायोग्राफी से जुड़ी एक नई जानकारी सामने आई है। अमिताब बच्चन ने श्री देवी के लिए गुलाबों की एक लारी भेजी। अमिताब श्री देवी की फिल्म खुदा गोवा उन्नीस सौ गांदे में रिलीज हुई थी। श्री देवी इस फिल्म में काम करने के लिए राजी नहीं थी। तो बिग बी ने गुलाबों की एक लौरी भेजी। श्री देवी ने अमिताब को दी एक और शर्त। श्री देवी ने कहा कि वह इस फिल्म में अभिनय करेंगी। आखिरकार अमिताब और फिल्म निर्देशक मुकुल एस आनंद सहमत हो गए जैवीरू की जोडी का शो आज भी हिंदी सिनेमा के इतिहास में क्लासिक है हालांकि कई लोगों की नजर में अमिताब बच्चन धरमेंद्र से ज्यादा आकरशक थे लेकिन जब पारिश्रमिक की बात आती है तो बिग बी पर बहुत कम बकाया है रमेश सिप्पी द्वारा निर्देशित इस फिल्म में अभिनय के लिए धरमेंद्र ने एक पांच लाग टका कमाए वहां अमिताब को सिर्फ एक लाग मिले संजीव कुमार को 8.45 लाग रुपएय मिलते हैं वहीं जया बच्चन को सिर्फ 35,000 दिये गए कृपया इस वीडियो को लाइक करें और नए वीडियो और जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद